नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? I hope so आप बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे। तो आज का टॉपिक है कि वो कौन सी पांच आदतें हैं जो हमें सुबह सुबह नहीं करनी चाहिए और वो कौन सी पांच आदतें हैं जो सुबह सुबह करनी चाहिए जिससे हमारा दिन अच्छा हो। तो उनमें से जो सबसे पहली जो आदत है वो ये है कि hitting the snooze button. Snooze button हम क्या करते हैं, अलार्म भर देते हैं रात को कि सपोज करो सात बजे उठना है तो हम साढ़े छः बजे की अलार्म भर देते हैं और हर दस दस मिनट के बाद स्नूज का बटन दबाकर फिर सो जाते हैं, फिर सो जाते हैं। उससे क्या होता है कि हम डीप स्लीप में होते हैं, हम गहरी नींद में होते हैं और जब भी वो स्नूज बटन दबता है हम अचानक से उठते हैं, हम फिर सो जाते हैं, फिर अचानक से उठते हैं। ऐसा बार बार हम करते हैं तो हमारा माइंड डिस्टर्ब होता है। जब माइंड डिस्टर्ब होता है तो हमारे पूरी बॉडी डिस्टर्ब होती है, आलस आता है, पूरा दिन खराब हो जाता है। तो ऐसा करिए कि जिस भी टाइम आपको उठना है एनर्जी के साथ उठिए और उसी टाइम की अलार्म भरिए और उस टाइम आप उठ जाइए। और सेकंड है कि मोबाइल दर्शन करना। सुबह सुबह हमारी आंखें भी अच्छे से नहीं खुलती हैं और हम फ़ोन उठा के देखते हैं कि किसने मेरी पोस्ट के ऊपर लाइक किया है, किसने कमेंट किया है। हम उठते उठते ही देखते हैं, बिस्तर से नीचे भी नहीं उठते, आंखों के पानी भी नहीं लगाते, उससे पहले हमें फ़ोन देखने की जल्दी होती है। तो ऐसा कभी मत करिए। जब आपको दर्शन करना है तो सूर्य दर्शन कीजिए, आप सूरज के दर्शन कीजिए, उससे आपको अच्छा भी लगेगा, आपको एनर्जी मिलेगी, आपको पॉजिटिविटी मिलेगी। तो ऐसा मत कीजिए, सुबह सुबह फ़ोन बिल्कुल नहीं लेना है। आदत है वो ये है कि अपने बेडरूम को मैनेज करना। हमारा बिस्तर सुबह सुबह अस्त व्यस्त होता है, इधर उधर चीज़ें बिखरी पड़ी होती हैं, तो हमें खुद को कितना बुरा फील होता है। तो सिर्फ दो चार मिनट लगते हैं, अपने ब्लैंकेट को अच्छे से फोल्ड कीजिए, अपने हर चीज़ को अच्छे से ऑर्गेनाइज कीजिए, उससे आपको खुद को अच्छा फील होगा। और अगली जो आदत है वो ये है कि सुबह की शुरुआत कभी भी टी और कॉफ़ी से मत कीजिए। सुबह सुबह क्या होता है, आपको एक दो घंटे के लिए तो उससे एनर्जी मिल जाती है चाय और कॉफ़ी से, उसके एक दो घंटे के बाद जैसी आपकी बॉडी थी उससे भी आपको बुरा फील होगा, उससे भी बदतर हो जाएगी आपकी बॉडी। तो अपने दिन की शुरुआत पानी से कीजिए, गुनगुने पानी से कीजिए। और मैं ये तो नहीं कह रही कि आप चाय या कॉफ़ी छोड़ दें, एटलीस्ट इतना तो कर सकते हैं कि पानी पीकर फिर उसके बाद चाय पिए दस पंद्रह मिनट के बाद, तो उससे आपका दिन अच्छा होगा, आपकी बॉडी को एनर्जी मिलेगी। और लास्ट हैबिट है वो ये है कि नॉट मूविंग योर बॉडी. सुबह सुबह हम क्या करते हैं, उठते ही डायरेक्ट काम पर लग जाते हैं, पूरी रात हमारी बॉडी सुस्त होती है, इतना सुबह सुबह आलस आता है। तो सुबह सुबह पाँच दस मिनट ही सही स्ट्रेचिंग करिए, योगा करिए, प्रकृति के साथ टाइम बिताइए, थोड़ा बाहर की हवा में घूमिए, उससे आपको पूरे दिन की जो एनर्जी चाहिए होती है वो सुबह सुबह मिल जाती है। और फिर अपना काम पर लगिए, उससे भी ज़्यादा एनर्जी के साथ आप काम कर पाएंगे।
तो ये थी दोस्तों पांच आदतें। इनमें से आज ही आपको ये पांच आदतें बंद करनी है और पांच आदतें नई शुरू करनी है। और आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी सेहत का ख्याल रखिए। Thank you, bye bye.